Hello everyone, welcome to Shivkirpa study point and I am your Kripa ma'am. Dears, आज हम अपनी टेंथ क्लास की इंग्लिश बुक first flight का lesson six thehundreddresses part 2 कर रहे हैं और इसका पार्ट 1 और लेसन नंबर 5 की एक्सप्लेनेशन मैं पहले करवा चुकी हूँ। अगर वीडियोज़ आपने नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके आराम से देख सकते हैं। तो डियर्स, हमने पार्ट 1 में क्या देखा था कि जो वांदा है उसने स्कूल में आना बंद कर दिया था क्योंकि वो पैडी और मैगी जो थी उनके बार-बार पूछे जाने से कि how many dresses और जो उसका नाम था उसको फनी वे में लेने से बहुत परेशान हो चुकी थी, इसलिए वो स्कूल नहीं आ रही थी। और जब उनकी टीचर ने ये अनाउंस किया कि जो वांदा है उसने प्राइज़ जीता है ड्राइंग कंपटीशन में, तभी इसके साथ-साथ उसने वांदा के फादर का जो लेटर मिला था वो भी पढ़ा था, जिसमें लिखा गया था कि वांदा और उसका जो ब्रदर है वो अब इस स्कूल में नहीं आएंगे, वो किसी बड़े शहर में जा रहे हैं जहां उनके नामों का मजाक नहीं बनाया जाए। इसके बाद जो पैगी है और जो मैडी हैं वो दोनों क्या करती हैं, कैसा फील करती हैं, ये सब देखेंगे आज हम अपने इस पार्ट में। तो let's see our lesson from here. इसके बाद जब उन्होंने टीचर ने बता दिया था कि वो स्कूल में नहीं आएंगी, उन्होंने स्कूल छोड़ दिया है, अब वो उस टाउन को भी छोड़ के जा रही हैं, तब उसके बाद क्या होता है, when school was dismissed in the afternoon. When जब स्कूल वाज डिसमिस, स्कूल को डिसमिस किया गया, स्कूल की छुट्टी हो गई, इन द आफ्टरनून दोपहर के बाद में। पैडी सेड, जो पैगी थी उसने कहा, विद प्रेटेंडेड कैजुअलनेस, जो ये कैजुअलनेस हुई थी, ये जो हानि हुई थी, इसको प्रेटेंड करते हुए, इसको दिखाते हुए इसके बारे में उसने कहा कि हे लेट्स गो, आओ चलें, एंड सी और देखें, if that kids, वो बच्चे, have left town और नॉट, उन्होंने कस्बा छोड़ दिया है या नहीं। आओ चलते हैं और देखते हैं कि उन बच्चों ने कस्बा छोड़ दिया है या नहीं। So Peggy had had the same idea. अच्छा, जो पैगी है उसके पास भी सेम ऐसा ही विचार है। मैडी ग्लाउंड, मैडी खुशी से उछल पड़ी। Peg was really all right, Peg है वो हमेशा ही सही होती है। The two girl hurried out of the building, the two girls दोनों लड़कियां, हुरीड आउट जल्दी से बाहर निकली, ऑफ द बिल्डिंग इस इमारत से, मतलब वो स्कूल से जल्दी से बाहर निकल गई। अप द स्ट्रीट गली में ऊपर की तरफ गई, टुवर्ड्स ब्लोगिंग हाइट्स जो कि ब्लोगिंग हाइट की तरफ जाती थी। The part of town that wore such a forbidding air on this kind of November afternoon.
That part of the town जो है कस्बे का ऐसा हिस्सा है, was bore such a forbidding air, जिसमें फॉरबिडिंग एयर भयानक हवाएं चलती हैं। On this kind of a November afternoon, इस तरह की नवंबर की भी दोपहर में कैसी हवाएं चलती हैं? ड्रिजली, ड्रिजली मीन्स जिसमें बूंदाबांदी होती रहती है, बारिश होती रहती है। डंप जो कि नमी से भरी हुई होती हैं, गीली हुई हवाएं होती हैं। एंड डिसमेल, और डिसमेल का मतलब होता है उदासी भरी हवाएं होती हैं। वहाँ की जो हवाएं हैं वो हमेशा बारिश से भीगी हुई होती हैं और उदासी भरी हुई होती हैं, क्योंकि ये जो सबसे, अ, पुअर पार्ट था टाउन का, इसलिए ऐसा कहा गया है कि वहाँ की हवाएं उदासी से भरी हुई हैं। आगे देखिए, वेल ठीक है, एटलीस्ट कम से कम, सेड पैगी ग्लूफली, पैगी ने कुछ तो कहा, ग्लूफली मतलब दो शब्द कहना, कुछ शब्द कहना, ठीक है, तो कम से कम पैगी ने कुछ कहा तो। I never did call her a foreigner, I have, I never did, मुझे कभी भी न-, ऐसा नहीं करना चाहिए था। कॉल हर ए फॉर-, फॉरेनर का मतलब होता है विदेशी, ठीक है, तो मुझे कभी उसे एक विदेशी नहीं कहना चाहिए था। और make fun on her name, और उसका जो नाम था उस पे फन नहीं करना चाहिए था, उसका मजाक नहीं बनाना चाहिए था। आई नेवर थॉट, मैंने कभी नहीं सोचा था। She had the sense to know, कि उसके पास ये जानने की सेंस है, उसे इसका आभास भी है। We were making fun on her anyway, we were making fun on her, हम उसका मजाक बना रहे हैं एनीवे किसी भी तरीके से। मैंने नहीं सोचा था कि वह जानती है कि हम उसका मजाक बना रही हैं। I thought, मैंने सोचा, शी वाज टू डम्ब, वह इतनी बेवकूफ़ है। एंड गी, और गी, look how she can draw, कि वह ऐसा कैसे कर सकती है। आगे देखिए, Wanda could say nothing, Wanda ने कुछ भी, अ, Maddie could say nothing, Maddie ने कुछ भी नहीं कहा। All she hoped was that, जो कुछ वह आशा कर रहे थे वो ये था, दे वुड फाइंड वांदा, कि उनको वांदा वहाँ मिल जाए। She wanted to tell her that they were sorry. She wanted, वह कहना चाहती थी, हर उसे, दैट कि दे वर सॉरी, उन्हें खेद है। They had picked on her, क्योंकि उन्हें पिक ऑन का मतलब होता है सताना, क्योंकि उन्होंने उसे सताया है। And how wonderful the whole school thought she is, and how wonderful कितनी अद्भुत, शी इज, शी वाज वह थी, द होल स्कूल थॉट पूरा स्कूल ऐसा सोचता है।
एंड प्लीज़, और कृपया करके, नॉट टू मूव अवे, यहाँ से ना जाएं। And everybody would be nice, और प्रत्येक व्यक्ति उसके साथ नाइस रहेगा, अच्छा व्यवहार करेगा। She and Peggy would fight anybody who was not nice. She and Peggy, वह और पैगी दोनों, वुड फाइट एनीबडी, किसी से भी लड़ाई कर लेंगी, हु वाज नॉट नाइस, जो अच्छा नहीं होगा, जो अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा होगा। द टू गर्ल hurried on, दोनों लड़कियां जल्दी में थी। They hope to get the top of the hill before dark. They hope, वो आशा कर रही थी, टू गेट द टॉप, चोटी पर पहुंचने की, ऑफ द हिल, इस पहाड़ी की, बिफोर डार्क, अंधेरा होने से पहले। I think that's where the Petronskis live. I think, मैं सोचती हूँ, दैट्स वेयर, यहाँ पर, द पेट्रोन्सकी लिव, पेट्रोन्सकी रहती है। सेड मैडी, मैडी ने कहा। Pointing to a little white house, pointing इशारा करते हुए, to a little white house, एक छोटे सफ़ेद घर की तरफ। Wisp of old grass stuck up here and there all along the pathway like thin kittens. Wisps of old, wisps means होता है जो पीला पड़ गया है ऐसा, ओल्ड ग्रास पुराना घास, स्टक अप फैला हुआ था, हेयर एंड देयर यहाँ वहाँ हर जगह, अलोंग द पाथवे रास्ते के चारों स-, अ, तरफ, लाइक थिन किटन्स जो पतले दुबले बिल्ली के बच्चे होते हैं उनकी तरह। The house and its sparse little yard looked shabby and clean. जो, अ, हाउस था, घर था वो, and its spare little yard और इसके साथ लगा हुआ एक छोटा सा आंगन, लुक्ड शोबी एकदम, अ, जर्जर अवस्था में टूटा फूटा हुआ था, बट क्लीन लेकिन साफ था। इट रिमाइंडेड मैडी, इसने मैडी की याद दिला दी, ऑफ वांदाज, वांदा की वन ड्रेस, एक ड्रेस की। इसे इस घर ने मैडी को वांदा की एक ड्रेस की याद दिला दी। Her faded blue cotton dress, उसकी फैड हुई, अ, पुरानी हुई नीले रंग की कॉटन की ड्रेस, शोबी एंड क्लीन, जो भी, जो भी, अ, शोबी थी मतलब वो पुरानी थी, थोड़ी फटी हुई थी, बट क्लीन लेकिन हमेशा साफ सुथरी रहती थी। There was not a sign of life about the house. इस घर में लाइफ का, जिंदगी का कोई साइन नहीं था, मतलब इसके अंदर कुछ भी उन्हें दिखाई नहीं दे रहा था जीवित अवस्था में।
Peggy knocked firmly on the door. Peggy ने नॉक किया, दरवाजे को खटखटाया, फर्मली जोर जोर से, दृढ़ता से। But there was no answer, लेकिन वहाँ कोई जवाब नहीं आया। She and Maddie went around to the backyard. She and Maddie, वो और मैडी दोनों, वेंट अराउंड चारों तरफ घूमी, टू द बैक पीछे की तरफ गए, बैकयार्ड पीछे आँगन की तरफ, एंड नॉक्ड देयर और वहाँ भी उन्होंने नॉक किया। Still there was no answer, अब भी कोई जवाब अंदर से नहीं आया। There was no doubt about it, अब इसके बारे में नो डाउट कोई संदेह नहीं बचा था। द पेट्रोन्सकी वर गोन, पेट्रोन्सकी जो थे वो चले गए थे। How could they were they ever make amends. Amends का मतलब होता है, अ, अपनी गलती की माफ़ी मांगने, मांगना, ठीक है। तो how could they were make, अब वो किस प्रकार कर सकेंगे, जो अमेंड्स मतलब अपनी, अ, माफ़ी कैसे मांग सकेंगे, वो इसका पश्चाताप कैसे कर पाएँगे। They turn slowly and made their way back down the hill. They turn slowly, वो धीरे से मुड़ी, एंड मेड देयर वे, और उन्होंने अपना रास्ता बनाया, बैक डाउन द हिल, पहाड़ी से नीचे की तरफ, मतलब अब वो पहाड़ी से नीचे वापस आने लगे। वेल, ठीक है, एनीवे कुछ भी हो, सैड पैगी, पैगी ने कहा, शी इज गोन नाउ, अब वो जा चुकी है। Now so what can we do, अब हम क्या कर सकती हैं। बिसाइड्स, इसकी बजाय, when I was asking her about all her dresses, जब हम उससे उसकी सारी ड्रेसों के बारे में पूछ रहे थे, शी प्रोबेबली, शायद वह, वाज गेटिंग गुड आइडियाज़, और अच्छे आइडिया, अच्छे विचार प्राप्त कर रही थी, फ्रॉम हर ड्राइंग, अपनी ड्राइंग के लिए। She might not even have won, शायद वो इस, इस कॉन्टेस्ट को ना जीत पाती अदरवाइज, इसकी बजाय अगर हम उससे ऐसे क्वेश्चन ना पूछते तो शायद वह इस कॉन्टेस्ट को नहीं जीत पाती। Maddie turned this idea carefully over in her head. Maddie, uh, Maddie turned, Maddie घुमा रही थी, दिस आइडिया, इस विचार को, केयरफुली ध्यानपूर्वक, ओवर इन हर हेड अपने दिमाग में। For if there were nothing anything it in it she would not have to feel so badly. For क्योंकि, if there were anything in it, अगर इसमें कुछ ऐसा होता, अगर इसमें कुछ भलाई की बात होती, तो she could not have to feel so badly, उनको इतना ज़्यादा बुरा नहीं लगता। बट लेकिन, दैट नाइट, उस रात को, she could not get to sleep, get to sleep नहीं सो पाई, वह सो नहीं पाई। शी थॉट, उसने सोचा, अबाउट वांदा, वांदा के बारे में, and her faded blue dress, और उसकी जो फैड हुई ब्लू कलर की ड्रेस थी उसके बारे में, द लिटिल हाउस, छोटे से घर के बारे में, शी हैड लिव इन, जिसमें वो रहती थी, and she thought of the glowing picture, और फिर उसने सोचा द ग्लोइंग पिक्चर्स, जो चमकती हुई तस्वीरें थी, those hundred dresses, उन सौ ड्रेसों की, मेड ऑल लाइन अप, जो सारी लाइन में लगाई गई थी, इन द क्लासरूम, कक्षा के कमरे में। एट लास्ट, अंत में, Maddie sat up in bed, जो मैडी थी वो बेड पे बैठ गई, and pressed her forehead tight in her hands, और उसने प्रेस किया, दबाया, हर फोरहेड, अपने माथे को, टाइट, सख्ती के साथ, इन हर हैंड्स, अपने हाथों में, एंड रियली थॉट, और वास्तव में उसने सोचा, this was the hardest thing thinking she had ever done, ये सबसे मुश्किल विचार था, सबसे मुश्किल सोचने वाली बात थी, शी हैड एवर डन, जो उसने इससे पहले कभी नहीं सोची थी। After a long long time, बहुत लंबे और लंबे समय तक, बहुत लंबे समय तक, she reach an important conclusion, वह एक बहुत महत्वपूर्ण कैलकुलेशन पर, निष्कर्ष पर पहुंची। She was never going to stand by, अब वो कभी भी स्टैंड बाय नहीं होगी, मतलब एकदम खड़ी नहीं रहेगी चुपचाप, एंड से नथिंग अगेन, और वह कुछ भी नहीं बोलेगी दोबारा, ऐसा नहीं होगा। If she ever heard anybody, अगर वह किसी को देखती है, हियर करती है, सुनती है, पिकिंग ऑन समवन, किसी को पिक करते हुए, पिक का मतलब होता है सताते हुए, मजाक बनाते हुए किसी का, बिकॉज क्योंकि दे वर फनी लुकिंग, वो फनी है, देखने में वो मजाकिया है, और because they have strange name, या फिर उनके नाम है वो अद्भुत हैं, अजीब किस्म के हैं। शी हैड स्पीक अप, तो वो बोलेगी। अंत में मैडी ने निश्चय किया कि अगर कोई बच्चा दूसरे को चिढ़ा रहा होगा या उसके नाम का, उसकी फनी लुकिंग का मजाक बना रहा होगा, तो वो चुपचाप नहीं रहेगी। शी हैड स्पीक अप, तो वो अवश्य बोलेगी। इवन यहाँ तक कि if it meant losing Paddy's friendship, इसका यहाँ तक कि अगर वो पैडी की जो फ्रेंडशिप है, पैडी की दोस्ती है, उसको लूज कर दे, चाहे पैगी उसका दोस्त की उसकी दोस्त रहे या ना रहे, लेकिन वो सही बात बोलेगी। She had no way of making things right, अब उसके पास कोई रास्ता नहीं बचा था इन चीज़ों को ठीक करने का, विद वांदा, वांदा के साथ। बट लेकिन फ्रॉम नाउ, आज से, on she would never make anybody else that unhappy again, अब वो किसी दूसरे को इस तरह से अनहैप्पी, नाखुश नहीं करेगी। तो डियर, ये था अपना पार्ट टू का पार्ट टू।
आई होप आपको क्लियर हो गया है। देखा आपने, पहले तो उन्होंने मजाक में, मौज मस्ती में वांदा का मजाक बनाया, लेकिन दिल से बाद में उनको इतना सॉरी फील हुआ कि वो अब कितना पछता रही हैं। अब जो वांदा थी उसने जो निश्चय किया है कि अब वो चुपचाप नहीं रहेगी किसी का मजाक बनते हुए देख करके, वो पक्का बोलेगी, चाहे उसे इसकी कुछ भी कीमत चुकानी पड़े। तो आपको ये थॉट कैसा लगा? आपको पसंद आया जो पैडी ने निश्चय किया है? तो पसंद आया है तो आप कमेंट करके मुझे बताना, अगर नहीं पसंद आया है तो अब उसे क्या करना चाहिए था वो बताना, ठीक है। और अब वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए, कुछ समझ में नहीं आया है तो कमेंट करके पूछ लीजिए, और चैनल पर नए हो या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में जो बेल आइकन आएगा उसको ऑल पे सेट करना मत भूलना, ताकि मेरी वीडियोस कंटिन्यूसली आप तक पहुंचते रहें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a great time.